घर के बिल्कुल सामने कितना शानदार गड्ढा जो है यहाँ पे सुविधा यहाँ पे रहने वालों को दी गई है, आप देख सकते हैं। ये देखिए आप दारू की बोतलें, भैंस आपको उधर पानी में आपको बैठी हुई दिखाई दे रही है, आप देख सकते हैं। देखिए
यहाँ पहले ही तो जी पीने का पानी तक नहीं है, कोई भी सुविधा नहीं है। सत्रह साल से कंपनी जो है लोगों का हक लूट रही है। और
Two forty two forty five into ten ये देखिए मतलब चौबीस सौ टी डी एस चल रहा है।
जो सेल और परचेज का एग्रीमेंट जो इन्होंने किया हुआ है उसमें जो भी वादे किए हैं वो एक भी पूरा नहीं किया इन्होंने। आर डब्ल्यू ए क्या कर ले, तुम्हारे पीछे दस आदमी है, हमारा सरकार में हाथ है, हम ये कर देंगे, पैसा फेंक देंगे। वो पैसा ये खिलाते हैं, ना प्रशासन कुछ करता है, ना जो है ये कंपनी कुछ करती है।
उसके बाद सुविधा के नाम पर लोगों को कोई भी सुविधा यहाँ पे नहीं दी जा रही।
इस हद तक जाएंगे कि या तो हमें हमारा हक मिले या जो है हम इसको हर चीज़ को ब्लॉक करेंगे। यार
आर डब्ल्यू ए और रहने वाले परिवारों के द्वारा यहाँ पे साइट मैनेजर के ऑफिस पे इस वक्त ताला लगा दिया गया है। नमस्कार आप सभी को, मैं पुष्पा शर्मा और आप देख रहे हैं संसार क्रांति। दोस्तों आज हम सोनीपत की पार्श्वनाथ सिटी के मैटर में यहाँ पे मौजूद है और पंगा, पंगा यहाँ पे बहुत बड़ा आप देख सकते हैं। मैं कैमरामैन से कहूँगी आपको दिखाया जाए। R W A resident welfare association यहाँ पर मौजूद है और वहाँ पर सोसाइटी में रहने वाले परिवार भी यहाँ पर मौजूद हैं। जो साइट मैनेजर आप देख सकते हैं सामने, साइट मैनेजर का ये ऑफिसर है, ऑफिस है पार्श्वनाथ सिटी के जो साइट मैनेजर है ये उनका ऑफिस है। लेकिन जब आर डब्ल्यू ए यहाँ पर आई तो साइट जो साइट मैनेजर है वो यहाँ से फरार हो गया। क्या रीजन है, क्यों पब्लिक में इतना आक्रोश है, क्यों यहाँ पे इकट्ठा हुए हैं? आइए जो हमारा अभियान है दोस्तों सोनीपत से संसार क्रांति के माध्यम से पोल खोल अभियान, तो पूछते हैं आज क्या मुद्दा है, आर डब्ल्यू ए यहाँ पे क्यों इकट्ठा हुई है। आप देख सकते हैं कि आम आदमी पार्टी से देवेंद्र गौतम जी भी यहाँ पे मौजूद हैं। तो मेरी आपसे अपील रहेगी कि वीडियो को साथ के साथ शेयर करते रहे और हमारे साथ बने रहे। हाँ जी नमस्कार सर, आप सभी यहाँ पे इकट्ठा हैं सर, क्या कारण है, क्या कुछ मतलब क्या रीजन है यहाँ पे इकट्ठा होने का?
ये रीजन ये है जी, परसोनाथ जो है कंपनी है, इन्होंने सत्रह साल पहले जो है अपना ये,
आपका सबसे पहले नाम बताएं सर।
मेरा सुरेंद्र सिंह गहलावत है जी।
जी आप वहाँ पे रहते हैं या आर डब्ल्यू ए से हैं आप?
हाँ नहीं, हम वहाँ रहते भी हैं जी और आर डब्ल्यू ए से भी हैं जी।
जी क्या कुछ मुद्दा है ये?
हाँ ये मुद्दा ये है जी, यहाँ पहले ही तो जी पीने का पानी तक नहीं है, कोई भी सुविधा नहीं है। सत्रह साल से कंपनी जो है लोगों का हक लूट रही है।
और ऐसे ऐसे भी केस हैं जिन्होंने पैसे दे रखे हैं और उनके जो है प्लाट तक का कोई जिक्र नहीं। साढ़े चार करोड़ रुपये ये जी पचास हज़ार रुपये पर हेड एक एक आदमी से ले चुके क्लब बनवाने के लिए, और क्लब की ज़मीन भी अलॉट नहीं की। एसटीपी नहीं है यहाँ, अंडर वाटर टैंक नहीं है यहाँ। जो है इनके एग्रीमेंट में जो सेल और परचेज का एग्रीमेंट जो इन्होंने किया हुआ है उसमें जो भी वादे किए हैं वो एक भी पूरा नहीं किया इन्होंने। जैसे अंडर केबलिंग का जो है इन्होंने उसमें लिख रखा है और वहाँ जो है पिलरों के ऊपर जंजाल है, अब वहाँ पूरा अंधेरा रहता है, ना कोई ट्यूब वगैरह कुछ नहीं। अब जो है थोड़ा बहुत ज़बरदस्ती करके कुछ चंदा करके थोड़ी सुविधा जो है हमने वो कराई है।
हम्म,
जो है पाँच छः लाख रुपए हर महीने ये जो है मेंटेनेंस के चार्ज करते हैं और वहाँ कोई जो है एक पैसा नहीं लगाते, ना इनका कोई माली, ना जो है कोई जो है झाड़ू वाला। एक दिन आते हैं और चार दिन गायब होते हैं। उसमें आठ आठ दस दस आदमियों की रजिस्टर में हाजिरी लगाते हैं, उनकी तनख्वाह लेते हैं, वो खाली खर्चा फिलिप करते हैं।
जी।
हाँ, डीटीपी का भी हम पेश हुए, हर एक जगह पेश हो लिए, जो है कहीं कोई सुनवाई नहीं, कोई जो है सरकार ध्यान नहीं दे रही। जो है वहाँ सीएम विंडो में भी हमने एप्लीकेशन लगा रखी है। सत्रह साल से लोग जो है चिल्ला चिल्ला के परेशान हो लिए और ये तो ऐसे बोलते हैं आर डब्ल्यू ए क्या कर ले, तुम्हारे पीछे दस आदमी है, हमारा सरकार में हाथ है, हम ये कर देंगे, पैसा फेंक देंगे। वो पैसा ये खिलाते हैं, ना प्रशासन कुछ करता है, ना जो है ये कंपनी कुछ करती है। और जो है यहाँ बीमार हो रहे हैं लोग, कोरोना में इतने परेशान हुए हैं, जो स्वस्थ पानी चाहिए और पानी यहाँ दो हज़ार टी डी एस का है। इन्होंने हमने हरेरा में भी केस डाल रखा है, वहाँ की रिपोर्ट तक चेंज करा दी। यहाँ जो है पानी का आप टी डी एस कोई भी आगे चेक कर सके है और उसमें चार सौ टी डी एस रिपोर्ट में लिखवा रखा है। लोकल कमीशन आया था, कोई सुनवाई नहीं, वहाँ तारीख पर तारीख लगे जा है। जो है ना हमारा जुडिशल इस देश का ऐसा है, सरकार ऐसी है, कहीं कोई सुधार नहीं, भ्रष्टाचार चोरों को पकड़ने वाला कोई नहीं आ भाई।
अब ये बिल्डिंग सर जो सामने दिखाई दे रही है, क्या पार्श्वनाथ की बिल्डिंग है ये भी?
ये, ये पार्श्वनाथ की जो है ये ऑफिस था।
हम्म
अब जो है ये देवेंद्र कौशिक ने जो है एज ए बिल्डर जो है बनाने का ये एग्रीमेंट करके इनको बनाने लग रहा है। ये तो चलो अब इसका उद्धार थोड़ा संभव होया है ना, तो लोगों को कुछ नहीं मिलना था।
हम्म
यहाँ जो है ये खंडर पड़े थे। ये सामने जो आप देख रहे ये बी ब्लॉक की ज़मीन है, कंपनी ने ये बेच का अब ये यहाँ से भागने की तैयारी में है, रुपए रुपए लूट रहे हैं। ए ब्लॉक में मॉल है वो बेच दिया इन्होंने बत्तीस तैंतीस करोड़ रुपए का, और वहाँ एक हज़ार रुपया भी इन्होंने जो है खर्च नहीं करा। जो नक्शे में था गेट था वो गेट तोड़ दिया। ये पावरफुल आदमी है भाई, ये कुछ भी करें सरकार में है तो जो है वो गेट भी तोड़ दिया। अब वहाँ जो है सी ओ बनाने लग रहे हैं और वो उनकी ज़मीन रोड तक आने लग रही है। वो वो तो उन्होंने पैसे दिए, वो तो कहते हैं हम तो अपनी ज़मीन लेंगे, तो का वहाँ मुकदमे हैं उस ज़मीन पर जो है लोग वैसे एनक्रोचमेंट कर रहे हैं, कोई कि, किसी की जगह घेर रहा है, कोई किसी की जगह। पावर हाउस तैंतीस के वी का जो है वो इन्होंने बनाना था, वो नहीं, और एसटीपी नहीं, वो जो है सीवरेज का पानी उनमें भरा रहता है, इतने मच्छर हो रहे हैं, जो है हर घर में चार चार जो है मरीज पड़े हैं, वह ना वहाँ साफ सफाई, इतने सांप घूमे हैं। ये अरे तीन चार दिन पहले ना फेसिंग के घर में इतना बड़ा जो है सांप घुस गया था।
हाँ जी सर। दोस्तों आप देख सकते हैं कि बिल्डर बिल्डर लाखों रुपए वहाँ पे रहने वाले लोगों से लेते हैं मेंटेनेंस के नाम पर, जो उनसे लिए गए, ना तो वहाँ पे क्लब बनाया गया, ना वहाँ पे बिजली की सुविधा, ना वहाँ पे वाटर टैंक की सुविधा। जी हाँ, मैं आपको बता दूं, सोनीपत की पार्श्वनाथ सिटी, ध्यान से सुनिएगा सभी, सोनीपत की पार्श्वनाथ सिटी, पार्श्वनाथ सिटी जो बिल्डिंग है, जो सोसाइटी है, उसका ये यहाँ पर उसके लिए यहाँ पे इकट्ठा हुए हैं, यहाँ पे उसका ये मुद्दा है। सोनीपत शहर की पार्श्वनाथ सिटी पब्लिक को किस तरीके से परेशान कर रखा है बिल्डर ने। हाँ जी सर, क्या कुछ मुद्दा था सांप का?
ये शाम की बात है, कुछ तीन चार दिन पहले सांप मेरे घर में घुस गया था।
जी।
ये तो अच्छा हुआ कि जो पड़ोसी हैं उन्होंने देख लिया, नहीं तो कुछ भी हादसा हो सकता था।
जी।
बहुत ही जहरीला सांप था और किसी के बचने की कोई उम्मीद नहीं।
जी, आप देख जी आप देख सकते हैं कि सांप भी घरों में घुस रहे हैं, सफाई का भी वहाँ पे बुरा हाल है, कोई मतलब वहाँ पे सफाई कर्मचारी नियुक्त नहीं किया गया है। हाँ जी सर, क्या कहना चाहेंगे?
हमने यहाँ तीन दिन से हम प्रदर्शन कर रहे हैं। जो यहाँ पर प्रोजेक्ट मैनेजर थे वो गायब हैं और हमारा अब तीन दिन से हम लोग यहाँ पर दिन रात बैठे हुए हैं।
हाँ जी। जी।
अब इसको हम आज ताला लगाएंगे और आगे हम इनकी एंट्री बंद करेंगे।
जी। जी।
जो हम दुखी लोगों से जो भी कुछ बन पड़ेगा कंपनी के खिलाफ हमारे कार्रवाई करने की कोशिश करेंगे।
जी, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पब्लिक इतना परेशान है कि आज उन्होंने साइट जो मैनेजर है उनके ऑफिस का घेराव किया। इनका कहना है कि आज हम यहाँ पर इनके ऑफिस में ताला लगाएंगे, अगर हमारी जो मांगे हैं वो पूरी नहीं की जाती। परिवार भी यहाँ पर मौजूद हैं और आम आदमी पार्टी से देवेंद्र गौतम जी भी शायद समर्थन देने के लिए पहुंचे हैं, तो मिलते हैं उनसे और जानते हैं, क्या पूछेंगे, क्या कुछ विचार और क्या कुछ कहना चाहेंगे। नमस्कार सर।
नमस्कार मैम।
आज आप यहाँ पे पहुंचे हैं, जो ये जो परिवार है इनकी परेशानी को जानने के लिए, क्या कुछ कहना चाहेंगे इस विषय में?
देखिए, मुझे सुरेंद्र गहलावत जी है यहाँ पे आरडब्ल्यूए के प्रेसिडेंट हैं और इलेक्टेड प्रेसिडेंट है, चुनाव हुआ है तब वो उनका चुनाव होकर के वो प्रेसिडेंट बने हैं।
जी।
तो उनके बुलावे पर जो समस्याएं आ रही थी मैं यहाँ पे पहुँचा हूँ और आपके सामने दिखाई दे रहे होंगे बहुत सारे परिवार यहाँ पे मौजूद है, बच्चे भी छोटे छोटे मतलब साथ में लेके आए हुए क्योंकि घर में संभालने वाले कोई नहीं है।
यहाँ पे इतना डेवलपर ने कोड़ियों के भाव में इस ज़मीन को लिया था और 2005 में यहाँ पे ज़मीन रिक्वायर की गई थी और 2005 के अंदर कोड़ियों के भाव में उन्होंने ज़मीन को लिया और प्लाटिंग की गई।
हम्म, हम्म।
यहाँ पे आप सामने अभी जो डेवलप होने लग रही है, ये अभी दूसरी कंपनी के द्वारा डेवलप की जा रही है। यहाँ पे खड्डे थे, इनको भरा गया। अब भारी भरकम पैसों के अंदर एक इस ज़मीन को बेचा गया है। जो ज़मीन के अंदर पहले प्लाट लिए गए थे, पहले तो कंपनी ने उन पे पैसे ले लिए, अब दोबारा से उस कंपनी को उन प्लाटों को दूसरे जो डेवलपर है उसको सेल कर दिया। मतलब एक कोड़ियों के भाव को लेकर के ज़मीन को और उसमें एक बहुत ज़्यादा मुनाफे के साथ उसको बेचना, एक पहली बात तो ये है। उसके बाद सुविधा के नाम पर लोगों को कोई भी सुविधा यहाँ पे नहीं दी जा रही है। लगातार आप देखेंगे तो यहाँ पे सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो कोई जरूरत नहीं, आए दिन चोरी भी होती रहती है। कई बार आप हाईवे की तरफ में जाते हैं तो वहाँ पे मर्डर भी हुए हैं, कई बार लाशें भी फेंक दी गई है। तो पॉइंट ऑफ सिक्योरिटी से भी कोई साधन नहीं है। लोगों के आपने सामने बताया कि जो सांप है वो सांप भी अंदर घुस गए हैं, चोरियाँ हो रही हैं, पानी की जो टीडीएस है वो रेशो बढ़ चुका है। मतलब किस प्रकार आप मतलब एक हरियाणा सरकार किस प्रकार काम कर रही है, जो लोगों की जो ये समस्या है उनको दिखाई नहीं दे रही है। ठीक है, एक डेवलपर ने ज़मीन खरीद ली है, लेकिन जो रेजिडेंट वहाँ पे रह रहा है उसकी देख रेख, उसकी सिक्योरिटी की जिम्मेवारी सरकार की बनती है। और मैं सरकार से और उपायुक्त महोदय से, जो यहाँ पे जिले के मुखिया बैठे हुए हैं, उनसे दरखास्त करता हूँ, निवेदन करता हूँ कि इन लोगों की समस्याएं सुनी जाए और जो डेवलपर है उसके पास ऊपर शिकंजा कसा जाए, ताकि इनका जो सिक्योरिटी मिल सके, एक अच्छा पानी मिल सके, एक अच्छा रख रखाव मिल सके। और जो करोड़ों रुपए की रकम इनसे क्लब के रूप में ले रखी है, जहाँ पे स्पोर्ट्स एक्टिविटी होती है, पार्क मेंटेन किए जाते हैं, जो पैसा इनसे ले रखा है उस पैसे की जो एवज में उनको सुविधाएं मिलनी चाहिए थी वो सुविधा इनको दिलवाई जाए।
जी, आप देख सकते हैं कि आम आदमी पार्टी से देवेंद्र गौतम भी इनका समर्थन करने के लिए यहाँ पे पहुंचे हैं। परिवार भी यहाँ पे मौजूद है। नमस्कार मैम, क्या कुछ परेशानी है, क्या कुछ समस्या है मैम, क्या कहना चाहेंगे आप?
परेशानी है परेशानी है जी, सुविधा तो एक भी नहीं है, कोई सी भी सुविधा नहीं, किसी भी उसका पूछ के देखो आप, पानी भी नहीं है, बिजली भी नहीं है, रोड भी नहीं है, इलेक्ट
जी।
खुले पड़े हैं जहाँ कोई भी
मेन होल जो है खुले पड़े हैं, अगर छोटे बच्चों को बाहर निकालते हैं तो वो टूट फूट के ही घर बढ़ते हैं।
बिल्कुल।
इतना रोड ही रोड ही हुई है रोड पे कि वो रोड तो दिखता ही नहीं कि रोड भी है, टूटा हुआ दिखता है, बिल्कुल खंडर है।
आप देख सकते हैं कि छोटे से बच्चे को लेके किस तरीके से यहाँ पे परिवार जो है यहाँ पे मौजूद और कितना परेशानी की हालत में है। एक तो गर्मी, ऊपर से छोटे बच्चे का साथ और धूप, आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो परिवार है। जी हाँ, सोनीपत की पार्श्वनाथ सिटी का मुद्दा है ये। सोनीपत शहर की पार्श्वनाथ सिटी जो सोसाइटी है वहाँ पे रहने वाले परिवार, आप देख सकते हैं कि परिवारों की आज क्या हालत है। जी मैम, क्या कहना चाहेंगे?
हाँ जी, यहाँ सब समस्याएं हैं, कोई भी सिक्योरिटी नहीं, पानी नहीं, और यहाँ चोरियाँ भी होती है। एक घर में पंद्रह गमले रखे थे, उनके उठा ले गया, उनकी कंप्लेंट आई, बोला ये हमारे गमले उठा ले गए। तो यहाँ कोई भी सुविधा नहीं, पशु घूमते रहते हमेशा।
और यहाँ शाम को दारू चलती है, दिन में पशु रहते हैं, गैर आदमी आते हैं, दिन में जैसे कबाड़ी वाले आते हैं घूम जाते हैं, दिन में लेडीज़ अपनी जो जॉब करते हैं वो घर को छोड़ के किसी के भरोसे जाते हैं, परमात्मा के भरोसे हैं घर उनके, बिल्कुल सिक्योरिटी नहीं है
हाँ मैम, गांव छोड़ के बंदा शहर में इसलिए आता, बच्चों को अच्छ- अच्छी एजुकेशन मिले, अच्छा माहौल मिले, लेकिन यहाँ पे आने के बाद मतलब आप कैसा महसूस कर रहे हैं मैम?
एजुकेशन के लिए। ठीक समस्या ही समस्या, हर एक लेडीज दुखी है, हर एक लेडीज दुखी है यहाँ पे, कोई भी सेफ नहीं लेडीज।
इससे अच्छा तो गांव ही था।
गांव ही था, ठीक बात यही है।
और इस आर डब्ल्यू ए में जी लेडीज जो है नारी शक्ति सबसे ज़्यादा जो है लोगों ने इसमें शामिल है, छः सात लेडीज हैं। और ये सरकार जो दावा करती है वह ना, नारी सुरक्षा का, सबसे असुरक्षित यहाँ लेडीज हैं। रोडों पर बीच में बैठ के खुले में असामाजिक तत्व यहाँ जो है दारू पीते हैं, कोई उनको बोल नहीं सकता। पशु जो है घूमते रहते हैं और वो कहते हैं गांव वाले कि ये तो हमारी ज़मीन है, पैसे भी ले लिए, और वहाँ जो है पशु घूमते रहते हैं। गंदगी का बुरा हाल है, मतलब सुरक्षा के नाम पर कोई भी चीज़ नहीं है यहाँ। और कहीं चले जाओ कोई सुनवाई नहीं है, जो है प्रशासन की कोई हेल्प नहीं है। मतलब ये पैसे वाले आदमी हैं, लोगों से पैसा ऐंठ के अब जो है हमारे खिलाफ उस हमारे ही पैसे को इस्तेमाल करें हैं और हमारी कहीं सुनवाई नहीं है। सत्रह साल में ना सरकार ने जो है हमारी कोई सुधि नहीं ली, तो हम जो है ये रोष प्रकट करने के लिए अब आर पार की लड़ाई लड़ेंगे, या चाहे हमारा सिर फूटे या चाहे हमारे को कोई मारे, भाई हम यहाँ जो है अब इस हद तक जाएंगे कि या तो हमें हमारा हक मिले या जो है हम इसको हर चीज़ को ब्लॉक करेंगे। अब
आप देख सकते हैं कि जो आम पब्लिक है जो अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए, उचित एजुकेशन के लिए शहरों में आते हैं कि बच्चों को उचित शिक्षा मिले, अच्छा माहौल मिले, लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं सोनीपत की पार्श्वनाथ सिटी, जो भी अपना मकान सोनीपत शहर में लेना चाहते हैं वो इस बात को ध्यान से सुने। सोनीपत की पार्श्वनाथ सिटी का ये मुद्दा है। और अभी यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे रहने वाले परिवार जो हैं और जो आर डब्ल्यू ए है, यहाँ पे जो साइट मैनेजर का ऑफिस है, यहाँ पे ताला लगाने की तैयारी। आपसे अपील रहेगी कि वीडियो को साथ के साथ शेयर जरूर करते रहें ताकि सोनीपत की रहने वाली पब्लिक को जानकारी मिल सके। पोल खोल अभियान सोनीपत से आप देख सकते हैं।
ताला लगा दिया गया।
आर डब्ल्यू ए और रहने वाले परिवारों के द्वारा यहाँ पे साइट मैनेजर के ऑफिस पे इस वक्त ताला लगा दिया गया है।
पार्श्वनाथ कंपनी मुर्दाबाद,
मुर्दाबाद मुर्दाबाद,
पार्श्वनाथ कंपनी मुर्दाबाद,
पार्श्वनाथ कंपनी मुर्दाबाद,
मुर्दाबाद मुर्दाबाद।
तानाशाही नहीं चलेगी,
नहीं चलेगी, नहीं चलेगी,
गुंडागर्दी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।
नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी।
हमारा हमारा हक तो देना पड़ेगा, देना पड़ेगा।
देना पड़ेगा,
हमारा हक देना पड़ेगा। देना पड़ेगा, देना पड़ेगा। पार्श्वनाथ कंपनी मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। पार्श्वनाथ कंपनी मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद।
सबसे पहले धन्यवाद करते हैं जी देवेंद्र गौतम जी का, जो इस हमारी जो है समस्या में जो है सपोर्ट करने के लिए जो हमारे साथ खड़े हुए, यहाँ जो है मीडिया को लेके आए और हमारी आवाज़ को बुलंद करा। हम जो है हृदय की गहराइयों से जो है अपने सभी सहयोगियों को, आम आदमी पार्टी को, जो है देवेंद्र गौतम जी को धन्यवाद देते हैं जी।
हाँ सर, एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि हरियाणा में बीजेपी की सरकार है और जो ये सोनीपत सिटी है इसमें जैसे कांग्रेस जो मेयर है हमारे कांग्रेस से हैं, तो मतलब कितना कुछ संतुष्ट है आप दोनों सरकार से और आम आदमी पार्टी को कितना समर्थन एक आम नागरिक होने के नाते मतलब क्या कहना चाहेंगे?
देखो जी, हमें राजनीति का तो ज़्यादा पता नहीं, लेकिन हमें इतना पता है लगभग सत्रह साल पिछले दौरान किसकी सरकारें रही हैं और यहाँ लोगों का क्या हाल है, तो हम कैसे संतुष्ट हो सकते हैं।
जी।
हम तो बिल्कुल जो है इतने परेशान हो गए जब जो है ये स्टेप उठाया, जब हम हर जगह ऑफिस में भ्रष्टाचार इतना की और कोई जो है सुनवाई नहीं। हमने हर एक जगह डीटीपी में भी जा गए और जो है कंपनी में भी हर एक जगह थाने में भी जा जगह हमने एप्लीकेशन दे दिया, सारे काम कर लिए, लेकिन कहीं कोई सुनवाई नहीं। अब आप देख लो जी, हमने गौतम जी को बुलाया भी नहीं था, इन्होंने यहाँ जो है दस पाँच आदमी हम इकट्ठे हो रहे थे, कैसे इकट्ठे हो रहे हो, तो अपने आप जो है इन्होंने आ गए हमारी हेल्प जो है करना चाहिए तो आए हैं।
जी।
हमने राजनीति के पचड़े में नहीं पड़ना जी, लेकिन कोई भी नागरिक है जो वो ये तो चाहेगा कि भाई हमारी सरकार साफ छवि की हो और जैसे भाई दिल्ली में काम हो रहे हैं वहाँ की जनता खुश है, हम भी चाहेंगे, क्यों नहीं चाहेंगे जी भाई यहाँ जो है साफ छवि की सरकार आवे।
जी।
हम तो चाहते हैं भाई आम आदमी पार्टी आवे या कोई आओ, या जो ये सरकार है जितने दिन इनके रह रहे हैं ये अच्छी तरीके से काम कर लो, लेकिन काम करने की तो बात ही नहीं।
जी।
यहाँ जो है जो लीगल वे है, जो आ, मतलब हक है हमारे, वो हमारे जा रहे हैं, तो हम संतुष्ट कैसे होंगे निशी?
जी। जी। देवेंद्र जी, एक सवाल मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि जैसे यहाँ पे हरियाणा में जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, एजुकेशन हो गया, ठीक है, दवाइयाँ हो गई, मेडिसिन वगैरह हो गई, इलाज हो गया, शिक्षा हो गई, इन तीनों चीज़ों में ही हरियाणा सरकार तकरीबन तकरीबन फेल होती हुई नज़र आ रही है कहीं ना कहीं। हर रोज़ इन्हीं मुद्दों पे चर्चा होती है। एजुकेशन को ले लो आप, दवाइयाँ ले लो आप, इलाज ले लो और जी रोज़गार ले लो। तो इस विषय पे दिल्ली में जो आपकी सरकार जो सुविधाएं, जो आम सुविधाएं, जो पब्लिक को ज़रूरत की सुविधाएं मुहैया करवा रही है, क्या हरियाणा में अगर आपकी सरकार बनती है तो क्या सब चीज़ें यहाँ पे मिलेंगी पब्लिक को?
देखिए, डेफिनेटली जो सुविधाएं दिल्ली के बाद दिल्ली में तो मिल ही रही है और जब पंजाब में मिल रही है तो यहाँ पे सरकार बनने के बाद वो सुविधा यहाँ मुहैया कराई जाएगी।
जी। जी।
और जैसा कि आपने हरियाणा सरकार की जो बात हुई है, हरियाणा सरकार की कथनी और करनी में बहुत ज़्यादा फर्क है।
जी। जी।
वो कहती है तो करती नहीं है।
जी।
अब ये देखिए कि वो डिसीजन टेकिंग पावर ही नहीं है उनके पास। कभी कहते कि हमने ये चीज़ें एक सौ चौंतीस के मुद्दे को ले लो, पहले ख़त्म कर दिया, उसके बाद फिर लागू कर दिया।
जी। जी।
उसके बाद अभी इन्होंने एक दो मुद्दा और था कि उसके ऊपर उन्होंने डिसीजन तो ले लिया, लेकिन बाद में फिर वो हटा लेते हैं।
जी।
जैसे अभी जो पार्कों के अंदर टहलने पर, स्टेडियम के अंदर टहलने पर इन्होंने एक कर लगा दिया था खिलाड़ियों के ऊपर कि सौ रुपया महीना देना पड़ेगा।
हम्म।
यार जो लोग आप लोगों को प्रतिनिधित्व अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ऊपर जाकर के करते खिलाड़ी हो, आप उन्हीं के ऊपर कर लगा रहे हो कि भाई आपको स्टेडियम के अंदर घूमने के लिए सौ रुपये महीना देना पड़ेगा और उसको फिर वापस ले रहे हो।
हम्म।
तो मतलब ये सरकार है या मतलब कोई मतलब क्या हरकतें कर रही है? तो सरकार चलाना इनके बस में नहीं है। ये बिल्कुल नासमझ इंसान है और कुर्सियों में बैठे हुए हैं जिनको शिक्षा के प्रति कोई वो वफादार नहीं। और विपक्ष जो है वो कमज़ोर है। गीता भुक्कल का भी जो पूर्व में शिक्षा मंत्री भी रही है, उनका बयान आया कि भाई अपना जो है हम शिक्षा के ऊपर राजनीति नहीं करना चाहते, हम आइडियोलॉजी पर चलते महात्मा गांधी के, लेकिन हम अहिंसा अहिंसा को नहीं मानते, अहिंसा के मार्ग पे नहीं चलते। तो इसका मतलब हिंसा के मार्ग पे चलते। ये वीडियो है मेरे पास, आप लेना चाहेंगे मैं दे भी दूंगा, जिन्होंने जिसमें उन्होंने कहा कि हम गांधी जी की आइडियोलॉजी को मानते हैं लेकिन हम अहिंसा के मार्ग पे नहीं चलते। तो हिंसा के मार्ग पे नहीं चलते तो फिर हिंसा, मतलब दोनों पार्टियां मिलकर के लोगों के अंदर सांप्रदायिक दंगे भड़कवाती है और बाद में भाईचारा तोड़ने का काम करती है। कहीं जात पात में लोगों को बांटा जाता है, कहीं पे धर्मों के ऊपर लोगों को बांटा जाता है। केजरीवाल जी जो है सांप्रदायिकता से दूर, धर्म की और जात पात की राजनीति को छोड़ के सभी वर्गों का समान रूप से अधिकार करने के लिए आगे आए हैं। और मैं मतलब आपके चैनल के माध्यम से लोगों से अपील करता हूँ कि इस मुहिम से जो उन्होंने चलाई है उससे ज़्यादा से ज़्यादा जुड़े और उस उनका जो ध्येय है एक राष्ट्र को आगे ले जाने में उनका साथ दें।
तो दिल खोल अभियान में आज की खास पेशकश। ऐसी और खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। अभी आगे की वीडियो में आपको जो वो पार्श्वनाथ से सोसाइटी है वहाँ पे दिखाया जाएगा, वहाँ पे क्या हालात हैं। तो सोनीपत की पब्लिक से मेरी अपील की वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। और गेट के सामने हम, हम यहाँ पे खड़े कैमरामैन से कहूँगी कि आपको सोनीपत पार्श्वनाथ सिटी का ये जो गेट है ये दिखाया जाए। तोड़ रखा है, हालांकि गेट को तोड़ने का अधिकार किसी के पास नहीं होता है, फिर भी इस गेट को यहाँ तोड़ा गया है। हाँ जी सर।
हाँ जी, ये जी देखो, जब इन्होंने ये कंपनी बनाई, गेट बनाया, यहाँ आगे जो है पेड़ पौधे पार्क वार्क दिखा गए, बहुत अच्छा जो है मेन फ्रंट दिखा गए और ये प्लाट वगैरह बेच दिए।
जी।
यहाँ पहले मॉल की साइट जो है खड्डा था, ये तो अब कौशिक साहब ने भरवा दिया ना, तो ये बनावा भी नहीं है। लेकिन ये जो है हम निवासियों को ये दिक्कत भाई जो है ये आधा गेट तो न तोड़ दिया।
जी।
अब हमने इनसे कही तो भाई हमने तो जो जमीन ले रखी है, जिसके पैसे दे रखे हैं, वो तो हम अपनी पूरी करेंगे।
हम्म,
अब वो कौशिक साहब तो अपनी ज़मीन लेंगे और वो ज़मीन आ रही है यहाँ तक।
जी। जी।
अब हमने जब प्लाट लिया, जब इसको पूरा स्ट्रक्चर देख के, ये गेट देख के, देखो वो जो खड्डे हैं उधर, ये जो है यहाँ तक दीवार थी और वहाँ तक ये गेट था।
जी। जी। जी।
ये पूरा गेट देखो, ये कट किया हुआ, ये तोड़ दिया।
जी। जी।
ये देखो वहाँ जो जे वो वो खड्डा जो दिखाई दे रहा, वहाँ तक ये गेट था और ये रोड था।
जी। जी।
रोड तो ये अभी भी है, ये देखो।
जी।
अब ये यहाँ तक ये इसको क्लोज करेंगे। आ देखो, हाँ ये देखो ये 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 जो यहाँ ये चेक पोस्ट थी इस पे, अब ये पूरा रोड जो है ये ख़त्म हो गया।
जी जी
अब ये सारा तोड़ दिया, ये देखो लाइट वगैरह ये सारी इसमें सरिया वगैरह जो भी था।
मतलब यहाँ पे कौन शरारती तत्व अंदर घुस रहा है और कैसे क्या हो रहा है, शरारती तत्व जैसे आ रहे हैं, मतलब आपको पता लग रहा है कि जब कोर्टों के अंदर घुस करके मर्डर हो जाते हैं,
हाँ
जी जी
गवाह आते हैं और वहाँ पे मर्डर हो जाते हैं कोर्ट के अंदर, तो ये देखिए कि खुला है, यहाँ पे ना तो कोई सिक्योरिटी बैठती है और जो मान लो एंट्रेंस हो गया हाईवे से सीधा लोग अंदर जाएंगे, कोई कुछ भी करे चाहे किसी।
यहाँ जी मतलब है तीन चार तो मर्डर हो चुके, तीन चार चोरी हो चुकी है। अब नए साल पर एक लेडीज को यहाँ जो है अधमरी करके घेर गए चले गए थे। यहाँ सामाजिक तत्व यहाँ जो है दिन डेली का काम है, रोड के ऊपर बैठ कर दारू पीते हैं, बोतल फोड़ देते हैं। हम हर जगह घूम लिए, कोई सुनवाई नहीं।
जी
और पशु इतने ले जाते हैं रायपुर गांव की तरफ से जो है ये रायपुर की ज़मीन है, वो कहते हैं भाई हमारी ज़मीन है। यहाँ किसी न किसी के साथ डेली झगड़ा होता है। पेड़ पौधे वो जो है वृक्ष सारे तोड़ दिए, जो है हमने थाने में भी एप्लीकेशन दे दी, यहाँ कोई सुनाई नहीं। ना यह सरकार कुछ सुनती, ना प्रशासन कुछ सुनता, ना यह कंपनी सुनती। यहाँ के रहने वाले लोग जो है इतने दुखी हैं, जो है बहुत ज़्यादा सारे बीमार, सबके गोडे खराब हो लिए। दो हज़ार टी डी एस का पानी पीवे हैं यहाँ, और सत्रह साल से टंकी की एक बार भी सफाई नहीं होली और उसमें कीड़े चल रहे हैं। मजबूर हैं, जब हम इतने जो है पानी भी हमें पीने को नहीं मिलता, तब जो है जागा हमें इकट्ठे हुए हैं भाई इससे अच्छा तो मर जाना ही ठीक है, और इनके खिलाफ जो है तब हम जो है इकट्ठे हुए हैं। तो कोई सुनवाई नहीं यहाँ जो है। और हर जो है यहाँ रिवन रास्ते हैं जो हैं वो इंक्रोचमेंट हो रही है, लोग घेर रहे हैं और कोई पूछने वाला ही नहीं। यहाँ कुछ करो, मतलब इतना बुरा हाल है यहाँ जो है, कोई सुधि लेने वाला ही बंदा नहीं है। हाँ ये वहाँ तक था ये पूरा गेट। हाँ देखो ये पूरा रोड वहाँ तक जो है मिट्टी पड़ी, ये यहाँ तक ये रोड था।
मौजूद आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पे दारू की बोतलें आपको दिखाई दे रही है। मैं कैमरामैन से कहूंगी चारों तरफ आपको घुमा के दिखाते हैं, अभी और आगे चलेंगे। ये देखिए, ये देखिए आप दारू की बोतलें अभी चारों तरफ आपको घुमा के दिखाया जाएगा। देख सकते हैं कि आप यहाँ पे क्या हाल है, ना कोई सिक्योरिटी है गेट पे, गेट टूटा हुआ था और दारू की बोतलें ही बोतलें आपको यहाँ पे चारों तरफ नजर आएंगी। मैं आपको इस रोड के हालात दिखाऊंगी। पार्श्वनाथ सिटी ब्लॉक है, वो रोड के हालात आप देख सकते हैं। ध्यान से देखिएगा कितना सुंदर रोड जो है यहाँ पे बना रखा है। ये देखिए आप, ये देखिए गड्ढे देखिए आप यहाँ पे, ये भी दिखाया जाए आपको। ये देखिए घर के बिल्कुल सामने कितना शानदार गड्ढा जो है यहाँ पे सुविधा यहाँ पे रहने वालों को दी गई है, आप देख सकते हैं। ये देखिए मोटी मोटी रकम जो मेंटेनेंस के नाम पर ली जाती है यहाँ पे रहने वालों से। ये देखिए आप,
जो है बरसाती पानी का बिल्कुल बंद पड़ा है।
ये देखिए रोज दोस्तों ये रोड का हाल आप देख सकते हैं, चारों तरफ गड्ढे ही गड्ढे आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। Parshvanath society,
Parshvanath city block A
Parshvanath city block A का ये मुद्दा है दोस्तों, देख सकते हैं गड्ढे आप, ये देखिए पार्श्वनाथ सिटी सोनीपत। ये देखिए आप, परेशान होके यहाँ पे रहने वालों ने खुद ही इस गड्ढे को यहाँ पे ईंटें डाल के यहाँ पे कवर कर दिया है इसको। ये देखिए आप, ये देखिए आप रोड का हाल। दोस्तों ये पार्श्वनाथ सिटी का रोड है। ये भैंस आपको उधर पानी में आपको बैठी हुई दिखाई दे रही है, आप देख सकते हैं। देखिए
ये प्लाट दिए हैं जी इन्होंने, प्लाट दे रखे हैं ये पर्सनल हैं जिनमें ये भैंसें लेटी हुई हैं, कोई इंतजाम नहीं कर रखा।
जी, जी। जी।
डायरेक्ट गांव गांव का गंदा पानी यहाँ आके भर जाता है।
जी।
ये हालात हैं इस कंपनी के।
जी।
और मैडम ये जो प्लांटेशन करते हैं हम, ये गांव के जो पशु हैं बहुत सारे शाम को बारह एक बजे के बाद आ जाते हैं और सब मूस जाते हैं जी।
जी।
हमने बीसों बार एक एक जगह पेड़ लगाए हैं
चार चार दीवारी
जी।
इस तरफ कोई
लेकिन कोई कामयाब नहीं हुए जी।
जी।
चार दीवारी का भी बोल दो एक बार सनी साहब, चार दीवारी का बोल।
जी। जी।
उल्टा बोलते हैं कि भैंसे कहा हमारे खेत हैं, लड़ने और लग जाते हैं।
अच्छा जी। अच्छा जी।
इन्होंने कंपनी वालों ने इस साइड को ये गांव की तरफ चार दीवारी ही नहीं की हुई है।
जी।
अगर भाई कोई रुकावट हो, पानी की रुकावट हो या असामाजिक तत्वों की कोई रुकावट हो या पशुओं की, ऐसे ही
जी। जी।
है पहले इस पे जीरो में देखो,
अभी पानी का टीडीएस यहाँ पे चेक किया गया है। हाँ जी।
नहीं नहीं चेक करेंगे अभी। अभी ये देखिए ऑफ है, अभी ये
आपके सामने पानी लेंगे,
जी।
ऑफ है, अभी आपके सामने पानी लेंगे इसका।
मेन लाइन है ये, ऐसे बोलो
ये मेन लाइन है और ये ऑन कर दिया है।
पानी भरता हुआ
ये इंटू टेन है, देखना आप अभी इसके ऊपर
रोना किधर करके दिखाओ।
Two forty, two forty five into ten, ये देखिए मतलब चौबीस सौ टी डी एस चल रहा है, चौबीस सौ, चौबीस सौ पचास टी डी एस की रेशो आई हुई है।
और कहीं तीन हजार है, कहीं दो हजार है, जो है अलग अलग जगह पर।
कहीं तीन हजार तीन हजार से ऊपर है।
यहाँ पर जो है चौबीस सौ पचास का टीडीएस है। हमने चलती हुई मेन लाइन से पानी लिया आपके सामने, और आपके सामने जो है रीडिंग चेक करी और अगर किसी को शक हो तो भैया वो आगे चेक कर ले, लेकिन जो है कंपनी वालों ने पैसे देगा जो हरेरा में हमने रिपोर्ट भेजी थी लोकल कमीशन को, जो है वहाँ 400 टीडीएस करवा दिया। यहाँ हम कब तक लड़ाई लड़ें भाई, किस किस को पैसे खिलाएं? ये तो लोगों ने पैसे खा के अपना बांटते हैं, हम को लूटा जा रहा है। यहाँ पीने का पानी नहीं, हर एक इंसान को जो है किसी को खुजली, किसी को जोड़ों में दर्द, इतनी परेशानी है, लेकिन सरकार सोई पड़ी है और कोई सुनने वाला नहीं। कंपनी लूट के जो है चली गई हमने।
जी।